StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
स्टूडेंट्स, बहुत टाइम से आप न्यूज़ में एक चीज़ देख रहे होंगे कि जो इंडिया और डॉलर का जो Exchange Rate है वो बहुत डिटोरिएट करता जा रहा है। पहले एक डॉलर सत्तर रुपए का होता था और अब वही डॉलर कहीं ना कहीं अस्सी इंडियन रुपीस टच कर चुका है। तो ये Exchange Rate क्या होता है, किस तरीके से इंडिया का Exchange Rate मैनेज होता है, और जब Exchange Rate एप्रिशिएट या डिटोरेट होता है तो इससे किसका फ़ायदा और किसका नुकसान होता है, बस इसी को आज हम समझेंगे अपनी कंसेप्टोनॉमिक्स सीरीज में। So welcoming you all to the YouTube channel of StudyIQ। मेरा नाम नानकी बवेजा है। आज की वीडियो में स्टूडेंट्स हम एक बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट पढ़ने वाले हैं विच इज Exchange Rate. अभी Exchange Rate क्या होता है, let us start without wasting the time. तो स्टूडेंट्स Exchange Rate कुछ भी नहीं, बस बहुत ही सिंपल सी चीज़ है कि दो चीज़ों के बीच में, दो चीज़ों के बीच में आदान और प्रदान का rate is what is Exchange Rate. तो आप कहोगे मैम ये क्या बोल गए आप, आदान और प्रदान। तो students in simplified manner if I say कि अगर हमें एक डॉलर खरीदना है, एक डॉलर खरीदना, चलो छोड़ो डॉलर, एक लेज का पैकेट खरीदना है तो आपको अपनी जेब से कितने पैसे निकालने पड़ रहे हैं? अगर छोटा पैकेट खरीदोगे तो दस रुपए, बड़ा पैकेट खरीदोगे तो बीस रुपए, तीन पैकेट खरीदोगे दस वाले तो तीस रुपए। तो ये क्या है, लेज और इंडियन रुपीस को आप चेंज कर रहे हो कि अगर आपको लेज खरीदना है तो अपनी जेब से दस रुपए निकालने पड़ रहे हैं। सिमिलरली अगर बाजार जाके आपको डॉलर खरीदना है या यूरो खरीदना है या पाउंड खरीदना है तो आपको अपनी जेब से कितने पैसे, कितने इंडियन रुपीस निकाल के देने पड़ रहे हैं, is what is Exchange Rate. समझ रहे हैं? आज की तारीख की अगर बात करें, आज की तारीख की बात करें हम, तो हमें एक डॉलर खरीदने के लिए, अगर मैं बाजार जाती हूँ और मुझे एक डॉलर खरीदना है तो मुझे अपनी जेब से समवेयर अराउंड सेवेंटी नाइन रुपीज़ निकाल के देने पड़ेंगे। अगर मैं एक पाउंड खरीदना चाहती हूँ, अगर मैं एक पाउंड खरीदना चाहती हूँ तो अपने जेब से निकालने होंगे मुझे नाइन्टी सिक्स रुपीज़। अगर मैं एक यूरो खरीदना चाहती हूँ तो मुझे समवेयर अराउंड एटी रुपीज़ या एटी वन रुपीज़ अपनी जेब से निकाल के देने पड़ेंगे।
तो बस यही होता है exchange rate कि कितनी यूनिट्स ऑफ डोमेस्टिक करेंसी आपको देनी पड़ेगी in order to buy one unit of foreign currency. तो मैं कितनी यूनिट्स ऑफ इंडियन करेंसी दे रही हूँ? 79 यूनिट्स ऑफ इंडियन करेंसी दे रही हूँ to buy one unit of dollar. यहाँ पे 96 यूनिट्स, यहाँ पे 81 यूनिट्स। सो अगेन फिर से पढ़ते हैं exchange rate की डेफिनेशन। तो exchange rate can be defined as the amount of domestic currency which an individual has to give, individual को देनी पड़ती है to get one unit of foreign currency. अब कितने टाइप के exchange rate होते हैं, और जैसे कि मैंने कहा था कि जब exchange rate बढ़ जाता है या exchange rate घट जाता है उससे किसको क्या फ़ायदा और क्या नुकसान होगा उसको भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले स्टार्ट करते हैं what are the types of exchange rate. तो types of exchange rate देखें तो तीन types of exchange rate can be broadly categorized as fixed exchange rate system, दूसरा होता है फ्लेक्सिबल, तीसरा होता है मैनेज या फ्लोटिंग रेट सिस्टम। इंडिया में कौन सा सिस्टम फॉलो होता है ये भी आपको जरूर से पता होना चाहिए, लेकिन उस पर अभी हम नहीं जाएंगे। अभी हम बात करेंगे तीन types of exchange rate regime. तो स्टार्ट करते हैं fixed exchange rate regime से। स्टूडेंट्स, इसमें क्या होता है, जो exchange rate होता है ना, जैसे मान लीजिए जो exchange rate एक डॉलर खरीदने के लिए मुझे अस्सी रुपए देने पड़ेंगे या पैंसठ देने पड़ेंगे या सत्तर, ये कौन डिसाइड करता है? ये central bank of the country decide करता है। मतलब वो फिक्स करके रख देता है कि अगर आप बाजार जाओगे तो अगर आप एक डॉलर खरीदना चाहते हो तो आपको अपनी जेब से पैंसठ रुपए निकाल के देने पड़ेंगे। That is what fixed exchange rate system is. Exchange rate का फिक्स सिस्टम जहां पे हर चीज फिक्स्ड है, किसके द्वारा? कंट्री के सेंट्रल बैंक द्वारा, कि एक यूनिट ऑफ फॉरेन करेंसी, एक यूरो खरीदना चाहते हो, एक यूरो खरीदना चाहते हो तो उसका भाव ये है, एक सिंगापुर डॉलर खरीदना चाहते हो तो उसका भाव ये है, एक दिरहम खरीदना चाहते हो, पूरी एक रेट लिस्ट होती है, एवरीथिंग इज प्री डिसाइडेड। इसका एकदम ऑपोजिट होता है floating exchange rate. Floating, as the name suggest, as the name defines, nothing is fixed. Fixed में क्या था? डिफाइंड था। फ्लोटिंग में कुछ भी डिसाइडेड नहीं है, everything is floated, everything depends upon the demand and supply of a particular commodity. अगर किसी चीज़ की डिमांड ज़्यादा है, अगर किसी चीज़ की डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई उतनी नहीं है तो डिमांड क्या बढ़ जाएगी, तो क्या बढ़ जाएगा उस कमोडिटी का प्राइस। अभी हम exchange rate के उससे नहीं देखते, हम इसको सिंपल एग्जाम्पल से देखते हैं। जब हमारा लॉकडाउन हुआ था, फर्स्ट वेव ऑफ पैंडेमिक आई थी, तो सैनिटाइजर्स की अटूट कमी हो गई थी हमारे हर पूरी दुनिया भर में, पूरे हमारे इंडिया में। तो आप देख रहे होगे कि सैनिटाइजर्स की जो बॉटल है उसका दाम अचानक से, जो तीस या पचास रुपए की बॉटल आती है, अचानक से उस छोटी सी बॉटल का दाम सौ रुपये या डेढ़ सौ रुपये। तो क्यों ऐसा हुआ था? क्योंकि जो डिमांड थी वो बढ़ गई ठीक है ना, डिमांड बढ़ गई थी, सप्लाई कांस्टेंट थी, सप्लाई कांस्टेंट थी, सप्लाई नहीं बढ़ी थी। तो अब केमिस्ट किसको बेचना पसंद कर रहा था? उसी इंसान को बेचना पसंद कर रहा था जो उस तीस रुपए की बॉटल के पचास रुपए या सौ रुपए दे। तो इससे क्या हो रहा था, सैनिटाइजर की जो बॉटल है उसका जो प्राइस है, उसका जो प्राइस है वो इंक्रीज हो रहा था। And this same thing, this same logic is applied and applicable everywhere. अब मान लीजिए अचानक से डॉलर, डॉलर की जो डिमांड है वो बढ़ जाए, किस रीजन से बढ़ेगी अभी हमें वो नहीं देखना है। अगर अचानक से डॉलर की डिमांड, अचानक से डॉलर की डिमांड बढ़ जाए, अब सप्लाई उतनी है भाई, ऐसा तो है नहीं रातों रात नया डॉलर प्रिंट हो जाएगा या डॉलर इंपोर्ट कर लेंगे। तो डॉलर की डिमांड जो है बढ़ गई, सप्लाई कांस्टेंट है। तो अब जो ये करेंसी exchange वाले होते हैं ये किसको, जैसे फॉर एग्जांपल थॉमस कुक है, थॉमस कुक का नाम सुना होगा आपने, तो ये किसको डॉलर बेचना पसंद करेंगे? जो पैंसठ रुपए के डॉलर का सत्तर रुपए या पिचहत्तर रुपए देना पसंद करेगा। तो इससे क्या हो रहा है, जब डिमांड बढ़ रही है और सप्लाई कांस्टेंट है तो प्राइस ऑफ डॉलर या प्राइस ऑफ एनी करेंसी जिसकी डिमांड ज़्यादा है सप्लाई कांस्टेंट है, जो प्राइस है वो इंक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ पे कौन डिसाइड कर रहा है कि क्या Exchange Rate होगा, भाई एक डॉलर कितने में आएगा, ये कौन डिसाइड कर रहा है? ये market forces of demand and supply. यहाँ किसने, दो फोर्सेस थे डिमांड और सप्लाई के, भाई डिमांड बढ़ रही है और सप्लाई कांस्टेंट है तो डिमांड जो प्राइस है बढ़ जाएगा। अगर सप्लाई भी इंक्रीज हो रही है तो जो Exchange Rate है वो स्टेबल रहेगा। तो who is deciding everything? It is the market forces of demand and supply is deciding as to what will be the exchange rate. तो ऐसे Exchange Rate system को बोला जाता है floating exchange rate system. अब इस Exchange Rate system का एक बहुत बड़ा नुकसान है, वो ये है कि कोई एक लिमिट ही नहीं है मूवमेंट ऑफ Exchange Rate की। हो सकता है जब आप सोए थे तो एक डॉलर पैंसठ पे था, हो सकता है जब आप नेक्स्ट डे उठो तो वही डॉलर, वही डॉलर आपको अब सिक्सटी एट रुपीज़ का मिले या उससे हो सकता है सस्ता हो जाए। तो आपको नहीं पता कि कल आपको डॉलर कितने में या फॉरेन करेंसी कितने में मिलेगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है। क्यों? क्योंकि everything is decided by market forces of demand and supply. कोई सेंट्रल अथॉरिटी तो बीच में बैठ के रेगुलेट नहीं कर रही है। और फिक्स रेट में क्या हो रहा था, हर चीज़ ऑलरेडी फिक्स थी, और मैनेज में क्या हो रहा है, कुछ भी फिक्स नहीं है। इसलिए एक थर्ड मैकेनिज्म आया, थर्ड तरीके का Exchange Rate system आया जिसको कहा जाता है managed exchange rate system. It is a blend of, it is a blend of both fixed and floating exchange rate system. इसमें दोनों चीज़ें होती हैं कि कुछ लिमिट तक तो, कुछ लिमिट तक तो हम Exchange Rate को मूव करने देंगे, एक प्राइस बैंड डिफाइन कर देंगे, एक प्राइस बैंड डिफाइन कर देंगे कि भाई एक डॉलर जब तक पैंसठ से पिचहत्तर के बीच में है तब तक तो market forces of demand supply को कैरी ऑन करने दो। अगर डॉलर, अगर डॉलर पैंसठ से नीचे या पिचहत्तर से ऊपर गया तब Central bank of the country will intervene, the central bank of the country will intervene and regulate the exchange rate. तो मैनेज्ड में क्या हो रहा है, एक लिमिट तक तो there are market forces of demand and supply, उसके बाद सेंट्रल बैंक और central authority will intervene to regulate the exchange rate of the country. My next question to all of you is कि out of these three systems, out of these three system आप लोगों को मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि इंडिया में इन तीनों में से कौन सा सिस्टम प्रिवेल करता है exchange rate का। चलिए अब हमने ये बात कर ली, अब हम बात करेंगे कि जब कोई भी exchange rate घटता है या बढ़ता है उसका किस तरीके के व्यक्तियों पे या किस टाइप के लोगों पे क्या इम्पैक्ट आता है। चलो ये भी देख लेते हैं, क्योंकि यहीं ये हो गया अप्लाइड पार्ट, ये हो गया अप्लाइड पार्ट, और किसी भी exam, not सिर्फ यूपीएससी Prelims exam, चाहे वो बैंकिंग exam हो या आरबीआई का exam हो, क्वेश्चन अप्लाइड पार्ट में से ही बनेंगे। वो आपसे कभी ये नहीं पूछेंगे कि फर्स्ट मार्च 2022 को exchange rate क्या था, वो आपसे पूछेंगे कंसेप्चुअल क्लैरिटी। कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए अब आपके लिए यहाँ पे अटेंशन देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। चलो तो मान लेते हैं कि ये नॉर्मल सिचुएशन है जहाँ पे एक डॉलर खरीदने के लिए सत्तर रुपये मुझे जेब से निकाल के देने पड़ते हैं, ठीक है। चलो अब फर्स्ट सिचुएशन, फर्स्ट सिचुएशन या सिचुएशन ए में क्या हुआ, अचानक से exchange rate बढ़ गया। अब मुझे अगर एक डॉलर खरीदना है तो मुझे अपनी जेब से पिचहत्तर रुपये निकाल के देने पड़ रहे हैं, तो ये क्या हो गया, नुकसान हो गया। पहले सत्तर रुपये अपनी जेब में से निकालती थी और एक डॉलर आ जाता था, अब पिचहत्तर रुपये एक जेब से निकाल के देने पड़ रहे हैं तो जाके एक डॉलर आ रहा है। तो इस सिचुएशन में किसके लिए ये फायदेमंद है और किसके लिए नुकसानदायक है? तो ये सिचुएशन पॉजिटिव उसके लिए होगी जिसको मनी रिसीव करना है। मान लीजिए, मान लीजिए मेरी नानी है, मेरी नानी या मेरा कोई भी रिलेटिव, मेरा कोई रिलेटिव अमेरिका में रहता है और वो मेरे बर्थडे पे मुझे हर साल सौ डॉलर भेजते हैं, ठीक है ना, एज अ गिफ्ट। मेरा कोई रिलेटिव रहते हैं, वो मेरे बर्थडे पे हर साल मुझे सौ डॉलर भेजते हैं। तो जब उन्होंने पिछले साल, उन्होंने पिछले साल मुझे सौ डॉलर भेजे थे, तब exchange rate था सेवेंटी। तो मेरे को जब मैंने कन्वर्ट कराया, मैंने रिसीव किए, मैंने रिसीव किए और तब मैंने अगर उसको जब इंडियन करेंसी में कन्वर्ट कराया तो मेरे हाथ में आए सात हज़ार रुपये। इस साल मेरे बर्थडे पे, इस साल मेरे बर्थडे पे exchange rate हो गया पिचहत्तर रुपये, ठीक है। अब फिर से मेरे अकाउंट में सौ डॉलर आए, मैं मार्केट गई, थॉमस कुक को सौ डॉलर का नोट दिया और थॉमस कुक ने मेरे हाथ में थमा दिए पिचहत्तर सौ रुपये। मुझे तो देख के ही मज़ा आ गया।
तो क्या ऐसा हुआ कि यहाँ पे मनी सप्लाई इंक्रीज हुआ था? नहीं, वहाँ से मेरे रिलेटिव ने भेजे तो सौ रुपये थे, but because exchange rate, but because exchange rate जो है वो चेंज कर गया था, उस वजह से क्या हुआ, पिछले साल ये सौ, सौ डॉलर का नोट मुझे सात हज़ार रुपये दिला रहा था, अब मुझे वही सौ डॉलर का नोट पिचहत्तर सौ रुपये दिला रहा है। तो क्या मेरे लिए पॉजिटिव बात नहीं हुई? बिल्कुल पॉजिटिव बात हुई। तो can we say that a person who has to receive the money will always benefit जब exchange rate बढ़ जाता है। जब exchange rate एक डॉलर पिचहत्तर, मान लीजिए एक डॉलर अब कुछ टाइम बाद सेवेंटी एट हो जाए और अब मेरे अकाउंट में सौ डॉलर आए, मैं गई फिर से बाजार, अब मेरे हाथ में आए सेवेंटी एट हंड्रेड रुपीज़, मुझे तो और मज़ा आ गया। मैं तो चाहूँगी और ऐसा हो कि भाई ये जो है ये एक डॉलर महंगा होता जाए, मतलब एक डॉलर अब अस्सी का हो जाए ताकि अगली बार मुझे और पैसे मिले। सो लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, ये सिचुएशन किसके लिए फेवरेबल है? जिसने मनी रिसीव करना है। मनी अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगा के देखिए, इंडिया में कौन रिसीव करता है? एक्सपोर्टर्स। एक्सपोर्टर है, ठीक है ना। यहाँ से हमने ज्वेलरी बना के बाहर भेजी, एक एक्सपोर्टर था इंडिया में, उसने ज्वेलरी बना के बाहर भेजी, ठीक है ना, उसको रिटर्न में मिले डॉलर, क्योंकि जो अमेरिकन है वो बिल तो डॉलर में सेटल करेगा, उसको मिले डॉलर, वो डॉलर लेके गया और क्योंकि exchange rate बढ़ गया था तो उसको अब कितने ज़्यादा पैसे मिले, ठीक है ना। लेकिन यही सेम सिचुएशन नेगेटिव किसके लिए हो सकती है? चलिए, a person who has to buy dollar, ठीक है ना। अब मेरे को बाहर से कोई फैंसी सी चीज़ मंगानी थी, मान लीजिए मुझे बाहर से आईफोन मंगाना था, इंडिया से नहीं खरीदना मुझे आईफोन, बाहर से आईफोन खरीदना था। बाहर आईफोन था सौ डॉलर का, बाहर आईफोन था सौ डॉलर का। अब सौ डॉलर अगर मुझे पहले खरीदने होते तो मुझे कितने पैसे देने पड़ते? सौ डॉलर मुझे पहले खरीदने थे तो मुझे कितने पैसे, या सौ डॉलर छोड़िए आप, सौ डॉलर छोड़िए, मान लीजिए आईफोन अचानक, आईफोन बाहर मिलता है एक डॉलर का, बाहर आईफोन मिलता है एक डॉलर का, तो पहले मेरे को सिर्फ सत्तर रुपये देने पड़ रहे थे एक डॉलर खरीदने के लिए, लेकिन मैंने इस महीने, इस महीने जब exchange rate बढ़ चुका है तो मैंने आईफोन ऑर्डर किया, तो मेरे को वहाँ ज-, जो एप्पल थी उनने बोला आप मेरे अकाउंट में एक डॉलर डाल दीजिए, तो मैं गई थॉमस कुक के पास लेके सत्तर रुपये, उन्होंने कहा भैया अब सत्तर रुपये में एक डॉलर नहीं आएगा, अब आपको मुझे पिचहत्तर रुपये देने पड़ेंगे। तो क-, मैंने सोचा क्या हुआ, ये तो मेरे साथ नुकसान हो गया, मैंने सोचा था सत्तर रुपये में आईफोन आ जाएगा, ये तो अब मुझे पिचहत्तर रुपये का आईफोन पड़ रहा है। तो actually what am I doing, मैं कर रही हूँ इम्पोर्ट आईफोन, ठीक है ना। और क्योंकि जो exchange rate है वो नीचे चला गया है तो मुझे क्या देना पड़ रहा है, पैसा ज़्यादा देना पड़ रहा है, और मेरे लिए ये सिचुएशन क्या हो गई है, नेगेटिव। मीन्स Whenever the exchange rate increases तो किसका नुकसान होता है? नुकसान होता है इंपोर्टर का, लेकिन एक्सपोर्टर का उसी सिचुएशन में फ़ायदा हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि जो Exchange Rate है पहले सात हज़ार दिला रहा था, अब वही सौ डॉलर का नोट पिचहत्तर सौ रुपये दिलाएगा। Are we clear with that? चलो अब दूसरी सिचुएशन में चलते हैं। यहाँ पे हमने देखा था सिचुएशन ए। अब नॉर्मल में, नॉर्मल सिचुएशन में एक डॉलर होता है सत्तर रुपये का। अब सिचुएशन चेंज हो गई, एक डॉलर है पैंसठ रुपये का। अब सारी सिचुएशन रिवर्स हो जाएगी। अब एक डॉलर है पैंसठ रुपये का, तो पिछले साल जब मेरे रिलेटिव ने सौ डॉलर मेरे अकाउंट में डाले थे, मैं गई थॉमस कुक के पास, जब नॉर्मल सिचुएशन होती है तो मुझे एक डॉलर सत्तर, तो सौ डॉलर के कितने हुए? सौ डॉलर मतलब सात हजार रुपये मिले। लेकिन इस साल क्या हुआ, सिचुएशन बदल गई, अब एक डॉलर पैंसठ रुपये में आ जाता है। तो वही सौ डॉलर मेरे रिलेटिव ने मेरे अकाउंट में डाले, वो सौ डॉलर जब मेरे रिलेटिव ने अकाउंट में डाले, मैं गई थॉमस कुक के पास, थॉमस कुक ने मुझे सिर्फ निकाल के दिए पैंसठ सौ रुपये। तो मैंने कहा अरे भाई लास्ट ईयर तो आपने सात हज़ार रुपये दिए थे, इस साल पैंसठ सौ क्यों? तो वो कहेंगे जो Exchange Rate है वो अब घट गया है। तो किसका नुकसान हो गया ऐसी सिचुएशन में? The person who has to receive the money, who receives the money, मतलब the person who has to receive the money, उसके लिए ये हो जाएगा, उसके लिए सिचुएशन हो जाएगी नेगेटिव, और इसका ऑपोजिट कर दे, इसका ऑपोजिट कर दे, ये सिचुएशन पॉजिटिव किसके लिए हो जाएगी? इंपोर्टर को। जब इंडिया को ऑयल इंपोर्ट करना होता है तो बिल सेटल करना होता है डॉलर्स में, तो अब अगर कम पैसों में डॉलर आ रहा है तो किसके लिए फ़ायदा होगा? इंपोर्टर्स के लिए, और किसका नुकसान होगा? एक्सपोर्टर का। आई सिचुएशन समझ? नहीं समझ आई? एक बार फिर से वीडियो आराम से देखिएगा, एकदम क्लियर हो जाएगा। और बस ये इतनी सी चीज आपने समझ ली, आई कैन बेट यू आप एवरी सिंगल क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं, चाहे कितना भी घुमा के क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि कॉन्सेप्ट और लॉजिक सिर्फ यही है कि जब डॉलर बढ़ जाता है, ये Exchange Rate बढ़ जाता है तो घट जाता है, किसको नुकसान और किसको फायदा होता है। तो बस ये वाला एग्जाम्पल याद रखना कि रिलेटिव बाहर था, मैं रिसीवर था, उसने पैसे भेजे, मैंने कन्वर्ट कराए, तो अपने आप को उस सिचुएशन में डाल के देखोगे तो एकदम से आपका जो है लॉजिक एकदम से स्ट्राइक कर जाएगा, डाउट एकदम से क्लियर हो जाएगा। आपको मुझे क्या करना है, आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना होगा कि इंडिया में out of those three exchange rate system कौन सा वाला फॉलो होता है। क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हैं on this particular topic, then you know where you have to come. It is the Instagram ID या मेरा Telegram page which is economics with Nanki. साथ ही साथ आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना होगा कि what are those other concepts जिस पे आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं। तब तक के लिए अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड कमेंट कीजिए, and all the best to all of you.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।